जम्मू-कश्मीर के पुलवामा में हुए आतंकी हमले के बाद नवजोत सिंह सिद्धू के दिए बयान पर जमकर विवाद हुआ। सोशल मीडिया पर सिद्धू को बायकॉट करने का हैशटैग ट्रेंड करने लगा। नवजोत सिंह सिद्धू को कपिल शर्मा शो से किनारा करना पड़ा। उन्होंने शो से पूरी तरह किनारा किया है या फिर ब्रेक लिया है, इस पर अभी सवाल बरकरार है। खबर के मुताबिक सलमान खान ने ये फैसला होल्ड पर रखा हुआ है। सामने आ रही रिपोर्ट्स के मुताबिक कपिल शर्मा शो के प्रोड्यूसर सलमान खान ने शो से सिद्धू को किनारा करने के लिए कहा है, लेकिन चैनल और प्रोड्यूसर के बीच फाइनल क्या हुआ है इसकी सूचना आना बाकी है। एक रिपोर्ट के मुताबिक सलमान खान शो के प्रोड्यूसर है। शो बीते हफ्ते टीआरपी के टॉप चार्ट में चल रहा है। ऐसे में सलमान खान कोई रिस्क नहीं लेना चाहते। सलमान खान ने मेकर से मामले के ठंडे होने तक फैसला नहीं सुनाने को कहा है, लेकिन शो से सिद्धू को दूर रहने के लिए कहा गया है। कपिल शर्मा शो में इन दिनों नवजोत सिंह सिद्धू की जगह बतौर जज अर्चना पूरन सिंह ने जगह ले ली है। हाल ही में सोनी टीवी के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से जारी किए गए वीडियो में कपिल शर्मा पूरे जोश के साथ अर्चना पूरन सिंह का स्वागत करते नजर आ रहे हैं। कपिल शर्मा से बीते दिनों एक इंटरव्यू में नवजोत सिंह सिद्धू से जुड़े विवाद पर सिद्धू का सपोर्ट किया था। इस वजह से सिद्धू के बाद सोशल मीडिया पर कपिल शर्मा को बायकॉट करने की मांग तेज हो गई थी। कपिल शर्मा ने कहा था, ये बहुत छोटी चीजें हैं और ये सब किसी प्रोपागेंडा का हिस्सा भी हो सकते हैं। मुझे लगता है कि किसी को बैन करना और सिद्धू को शो से हटाना हल नहीं।
मुझे लगता है कि कोई ठोस हल निकलना चाहिए। ये छोटी-छोटी चीजें होती है ना, उसको बैन कर दो तो सिद्धू जी को शो से निकाल दो। आप मुझे बोलो, अगर आज, आज सिद्धू जी को शो से निकालने से इस मसले का हल हो जाता है तो सिद्धू जी खुद ही इतने समझदार हैं, खुद ही चले जाएंगे। सो ये अपने गुमराह किया जाता है लोगों को, एक हैशटैग चला देते हैं कुछ भी, बायकॉट सिद्धू या बायकॉट कपिल शर्मा शो। मुझे लगता है कि यार मुद्दे की बात करो और अगर जेन्युइन है प्रॉब्लम आप उस पर फोकस करो, ना कि इधर उधर भटका के आप लोग यूथ का ध्यान डाइवर्ट कर रहे हो।
इस वीडियो में इतना ही। मैं योगिता शर्मा। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए। अगर ये वीडियो आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।